Hello friends, hello students, welcome to the English classes. ये class 9th के इंग्लिश के बीहाइव टेक्स्ट बुक का पोएट्री का पोएम नंबर 10 है, A Slumber Did My Spirit Seal by William Wordsworth. इसका आज हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं जो परीक्षा उपयोगी प्रश्न है। This is very important for your examination. तो आइए हम इसे स्टार्ट करते हैं विथ एक्सप्लेनेशन। फ्रेंड, यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो आइए बिना देर के हम इसे स्टार्ट करते हैं। Read the following stanzas and answer the questions based on them. इसमें फर्स्ट नंबर स्टेंजा है a slumber did dot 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 earthly years. इसका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है write the title of the poem from which the above mentioned stanza is taken. यानी जिस कविता से उपयुक्त स्टेंजा लिया गया है उसका, उसका शीर्षक लिखिए। Also tell the name of the poet of the poem, और कविता के कवि का नाम भी बताइए। तो इसका आंसर होगा the title of the poem from which the above mentioned stanza is taken is a slumber did my spirit seal. यानी उस कविता का शीर्षक जिससे ऊपर वर्णित अनुच्छेद लिया गया है a slumber did my spirit seal है। The name of the poet of this poem is William Wordsworth, और इस कविता के कवि का नाम विलियम वर्ड्सवर्थ है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है what did a slumber do, निद्रा क्या करती है। तो इसका आंसर होगा a slumber sealed the spirit of the poem, नींद ने कवि की आत्मा को जड़ कर दिया है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है what did I not have, यानी आई के पास क्या नहीं है। इसका आंसर होगा I had no human fears, यानी आई के पास कोई मानवीय भय नहीं था। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है what could she Lucy not feel, यानी वह यानी लूसी क्या अनुभूत नहीं कर सकती। तो इसका आंसर होगा she Lucy could not feel the touch of earthly years, यानी वह यानी लूसी सांसारिक वर्षों के स्पर्श की अनुभूति नहीं कर सकती थी। सेकेंड नंबर स्टेंजा है no motion has dot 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 and trees. इसका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है no motion has she now no force, what does this line say, यानी अब उसमें न कोई गति है और न बल, यह लाइन क्या कहती है। इसका आंसर होगा this line says that Lucy has died, यानी यह पंक्ति कहती है कि लूसी मर गई है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है who has lost the ability of hearing and seeing, यानी सुनने तथा देखने की क्षमता कौन खो चुका है। तो इसका आंसर होगा Lucy has lost the ability of hearing and seeing, यानी लूसी सुनने तथा देखने की क्षमता खो चुकी है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है whose diurnal course is mentioned here, यानी किसका दैनिक पथ यहाँ वर्णित है। तो इसका आंसर होगा the earth's diurnal course is mentioned here, यानी यहाँ धरती की दैनिक गति का वर्णन किया गया है।
फोर्थ नंबर क्वेश्चन है which words in the above stanza rhymes together, यानी ऊपर के स्टेंजा में कौन से शब्द आपस में तुक मिलाती हैं। तो इसका आंसर होगा in the stanza force rhymes with course and seas rhymes with trees, यानी इस, यानी इस स्टेंजा में फोर्स की तुक कोर्स से तथा सीज की तुक ट्रीज से मिलती है। तो हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई होगी तो फ्रेंड सर्कल में अपने क्लासमेट के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.